Good evening and welcome to Gillz Mentor online e-learning platform. I hope आप जहां भी होंगे बहुत अच्छे होंगे। रिक्रूटमेंट के संबंधित मैं आप सबके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट लेके आया हूं। जैसा कि आपको पता है, Gillz Mentor सरकारी नौकरी की सबसे पहले और सटीक जानकारी भी देता है। आप चाहते हैं कि आप तक किसी प्रकार से न्यूज़ अपडेट होती रहे तो इसके लिए चैनल को आज ही SUBSCRIBE कर लें। SUBSCRIBE करने के साथ में बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। अगर आप पंजाब के PPSC senior assistant, PSEB clerk exam, principal, headmaster, इसके अलावा एनटीपीसी का पेपर्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल फ्री में कोचिंग करवाई जा रही है और इसके साथ में आपको फ्री में स्टडी मटेरियल भी दिया जा रहा है Gillz Mentor के द्वारा। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक्स पर क्लिक करना नहीं भूलें, जहां से आप सारी जानकारी ले सकते हैं। चलिए गाइस, मैं आपको दिखाता हूं पूरी डिटेल कि कहां और किस तरह से वैकेंसीज आउट हुई हैं और आप में से कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। ये गाइस एक नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है एयरलाइंस लाइट सर्विस के द्वारा और आपको दिखाऊंगा पूरी डिटेल। यहाँ पर काफ़ी वैकेंसीज हैं, वेरियस वैकेंसीज अलग-अलग डिपार्टमेंट में हैं, तो मैं आपको प्रॉपर डिटेल दिखाऊंगा कि पहले आपको बता देता हूं कि कैटेगरी दे रखी है, नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करते हैं कि आपकी पोस्टिंग कहाँ हो सकती है और आपकी सैलरीज क्या हो सकती है, राइट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नंबर वन पे जैसे चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर है, असिस्टेंट जनरल मैनेजर की सेकंड पोस्ट है, थर्ड पोस्ट है चीफ या एजीएम या एमएमडी, नंबर फोर्थ पर वैकेंसी दे रखी है आपको जनरल मैनेजर रेवेन्यू मैनेजमेंट के संबंधित। नंबर पाँच पर है आपको मैनेजर की पोस्ट है, सीनियर मैनेजर नंबर छः है पर्सनल, नंबर सात पर बिजनेस एनालिस्ट का है, नंबर आठ पर बात करते हैं तो सीनियर मैनेजर फाइनेंस में है, एक वैकेंसी दिल्ली में पोस्टिंग होगी, पैंसठ हज़ार रुपये सैलरी आपकी। इसके बाद में नंबर नौ मैनेजर है पर्सनल, आप देख सकते हैं इसके बारे में आगे डिटेल। नंबर दस पर दे रखा है मैनेजर फाइनेंस, नंबर ग्यारह पर मैनेजर आपको कैटरिंग का दे रखा है, मैनेजर रिजर्वेशन का दे रखा है, नंबर तेरह पर है स्टेशन मैनेजर दे रखा है, फोर्टीन्थ नंबर पे मैनेजर प्राइसिंग एनालिस्ट का है। और आपको यहाँ पर दिखा देना चाहता हूँ नंबर तेरह की जो यहाँ पर, अ, पोस्टिंग है वह पर्टिकुलर देख सकते हैं आपको कहाँ कहाँ मिल सकती है। इसके बाद में नंबर पंद्रह पर है मैनेजर सेल्स एंड मार्केटिंग का एक वैकेंसी दिल्ली में, बयालीस हज़ार रुपये सैलरी होगी आपकी। नंबर सिक्सटीन पर है आपका कॉल सेंटर, कॉल सेंटर जो इनके होते हैं एयरलाइंस के बीपीओ टीम लीडर्स के लिए, उनके लिए वैकेंसीज हैं। यहाँ पर है कि वन फॉर ईच, यानी अलग-अलग के लिए एक एक वैकेंसी रहेगी और सैलरी thirty nine thousand, thirty six, thirty six होगा, राइट। सेवेंटी नंबर ऑफिसर सिक्योरिटी का है। नंबर एटीन पर दे रखा है कि आपको ऑफिसर है एमएमडी, स्लॉट ऑफिसर या क-, कस्ट-, जो इसमें दे रखा है कि कस्टमर केयर या पैसेंजर सेल्स हैं, इनकी नंबर ऑफ वैकेंसी दे सकते हैं। दिल्ली में आपकी, अ, पोस्टिंग होगी या हैदराबाद में होगी, छत्तीस हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलेगी। नंबर नाइनटीन पे असिस्टेंट ऑफिसर की वैकेंसी है, तीन पोस्ट है इसमें, दिल्ली में पोस्टिंग होगी, तीस हज़ार रुपये सैलरी होगी। नंबर ट्वेंटी पे कैबिन क्रू की बात है तो यहाँ पर बयालीस वैकेंसीज हैं, तो आपके यहाँ पर दे रखा है कि नॉर्दर्न रीजन या आपको सदर्न रीजन के अंदर, अ, पोस्टिंग मिल सकती है।
और इसमें दे रखा है कि please refer to separate advertisement on Air India website. Thirty seven thousand आठ सौ रुपये यानी लगभग थर्टी एट थाउजेंड के समथिंग आपको सैलरी मिलेगी। ट्वेंटी वन नंबर वैकेंसी में दे रखा है कि सुपरवाइजर की सिक्योरिटी में तीन वैकेंसी ईच स्टेशन के लिए रहेगी और ये स्टेशन आप देख सकते हैं और इसमें आपको इक्कीस हज़ार तीन सौ इकहत्तर रुपये सैलरी मिलेगी। अब इसमें क्वालिफिकेशन क्या क्या चाहिए वो मैं आपको पूरी डिटेल दूंगा कि आपको फॉर्म कैसे भरना है और क्या क्या कंडीशंस रहेगी। ध्यान से पढ़िएगा सभी को। क्वालिफिकेशन आपके पास यहाँ पर आपके पास आई सी, आई सी ए आई होनी चाहिए, किसके लिए? चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के लिए छः साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए अकाउंट फंक्शन के लिए, राइट, फंक्शन में या आपने हैंडलिंग कर, कर रखा हो फाइनेंस सिस्टम को, और आपकी उम्र पचास साल होनी चाहिए और पाँच साल आपको रिलैक्सेशन इसमें मिलेगा एस सी एस टी और तीन साल ओ बी सी को मिलेगा। नंबर दो है जो एजीएम ऑपरेशन ट्रेनिंग के लिए है, ग्रेजुएशन आपके पास होनी चाहिए, master in business administration from recognise university होनी चाहिए, सात साल का कम से कम एक्सपीरियंस होना चाहिए in air flight crew training including minimum two year of manage, जो आपका मैनेजर वैकेंसीज के लिए आपने कोई भी फॉर्म भरा होगा, और इसमें एज पैंतालीस साल होनी चाहिए, पाँच साल का एज का रिलैक्सेशन मिलेगा एस सी एस टी को, तीन साल ओबीसी को। इसके बाद में नंबर तीन पर है एजीएम ऑफ एमएमडी, इसमें आपके पास मास्टर इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में होनी चाहिए, पाँच साल का एज आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए, हैंडलिंग मटेरियल, ध्यान रखिएगा material management in aviation department के अंदर, और पैंतालीस साल तक की उम्र तक का फॉर्म भर सकते हैं। एजीएम रेवेन्यू डिपार्टमेंट की बात करते हैं तो आपको दो साल का यहाँ पर दे रखा है कि full time two year master in business administration होनी चाहिए, और इसके बाद में पाँच साल आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है, किसी होटल इंडस्ट्री का, किसी रेवेन्यू डिपार्टमेंट का, तो आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं, पैंतालीस साल आपकी उम्र होगी। इसके बाद में आता है नंबर पाँच पर है जो सीनियर मैनेजर है आपका। सीनियर मैनेजर के लिए आपके पास ग्रेजुएट होनी चाहिए, होनी चाहिए बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर, तीन साल का कम से कम आपके पास एक्सपीरियंस होना जरूरी है और पैंतालीस साल तक की आपकी एज होनी चाहिए। सीनियर मैनेजर पर्सनल की बात करते हैं, आपके पास full time master business administration के अंदर होनी चाहिए, राइट, और आपको यहाँ पर चार साल का एक्सपीरियंस देना पड़ेगा, देना होगा, राइट, और ये एक्सपीरियंस मस्ट है आप सबके लिए, ध्यान रखिएगा, अदरवाइज आपके सिलेक्शन यहाँ पर रुक जाएगा। पैंतालीस साल तक की एज तक आप फॉर्म भर सकते हैं। इसके बाद में नंबर सात पर है बिजनेस एनालिस्ट की बात करते हैं, ग्रेजुएट होनी चाहिए आपकी या आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए, राइट, और आप यहाँ पर छः साल का एक्सपीरियंस देंगे किसमें कि ट्रैवल या टूरिज्म के अंदर या ट्रैवल मैनेजमेंट के अंदर कंपनीज में आपने काम किया, किसी होटल में आपके पास एक्सपीरियंस है, और आपके पास कम से कम चार साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, या अगर आपके पास ये डिग्री नहीं है तो आपके पास मास्टर इन बिजनेस में होनी जरूरी है। पैंतालीस साल तक की उम्र होनी चाहिए, तीन पाँच साल का एस सी एस टी, तीन साल का ओबीसी को रिलेक्शन मिलेगा।
नंबर आठ पर है सीनियर मैनेजर की वैकेंसी फाइनेंस के अंदर आपके पास आईसीएआई होनी चाहिए, चार साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। ध्यान रखिएगा, दो साल का experience in air line accounting का होना जरूरी है। पैंतालीस साल की एज तक का फॉर्म भर सकते हैं। मैनेजर पर्सनल की बात करते हैं, आप देख सकते हैं मैनेजर फाइनेंस में है। इसके बाद में नंबर ग्यारह पर देख सकते हैं आप लोग, मैनेजर जो कैटरिंग का है, ट्वेल्थ आपकी की होनी चाहिए, तीन साल का आपके पास होटल डिप्लोमा मैनेजमेंट में एक्सपीरियंस होना चाहिए और मैंने तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए और पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। पैंतालीस साल तक की एज तक, चालीस साल तक की एज तक का फॉर्म भर सकते हैं। इसके बाद में नंबर ट्वेल्थ पर दे रखा है कि आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए और पाँच साल का आपके पास aviation experience in handling passenger reservation जो सिस्टम है उसके बेस पर आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, या आपके पास दो साल की फुल टाइम एमबीए होनी चाहिए और तीन साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, राइट। चालीस साल तक एज तक आप फॉर्म भर सकते हैं। स्टेशन मैनेजर की बात करते हैं, ग्रेजुएशन आपके पास होनी मस्ट है, पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है, एयरपोर्ट है हैंडलिंग का होना चाहिए, या आपके पास इसका नहीं तो सेल्स एंड मार्केटिंग का होना चाहिए, राइट, या आपके पास किसी भी फर्म के अंदर एज ए मैनेजर पोस्ट का यानी उस पर्टिकुलर लोकेशन का एक्सपीरियंस होना जरूरी है। चालीस साल तक की एज तक का फॉर्म भर सकते हैं। और इसके बाद में आपको यहाँ पर कंडीशंस भी दी गई है कि यहाँ पर preference would be given to the local candidate in addition of salary mention above the following following the maximum दस हज़ार रुपये आपको रिम्बर्समेंट दिया जाएगा। किसका होटल रेंट हो गया या आपको अल-, अलग जगह अगर आप रहते हैं, ठीक है, फिफ्टी लीटर्स ऑफ फ्यूल का आपको मिलेगा, राइट। नंबर आपको ये पर्टिकुलर इस तेरह नंबर पोस्ट के लिए था और चौदह नंबर पोस्ट के बारे में पढ़ सकते हैं, पंद्रह नंबर पोस्ट के बारे में देख सकते हैं। मैं आपको स्क्रीन डाउन करके दिखा देता हूं ताकि आप आसानी के साथ सारी पोस्ट के बारे में पढ़ सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप में से ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जिन्हें एज पर मैं कह सकता हूं कि बहुत जल्दी और बहुत जल्दी से उनको नौकरी चाहिए कहीं ना कहीं, तो उनके लिए भी बहुत अच्छा ये है, राइट। तो ऑप्शंस बहुत सारे खुलते हैं। कहते हैं कि ज़िंदगी ऑलवेज हमें मौका देती है, बेशर बहरहाल मौका बनाने की कोशिश हमें होनी करनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं इसके बाद में, और जैसे ऑफिसर स्लॉट हो गया एक वैकेंसी है, और कस्टमर केयर एक वैकेंसी है, यहाँ पर पैसेंजर सेल्स तीन वैकेंसी है। और यहाँ पर बता देना चाहता हूँ कि आप असिस्टेंट जो ऑफिसर हैं उनके लिए मैनेजमेंट की वैकेंसीज हैं, और कैबिन क्रू की बात करते हैं, इसके बाद में सुपरवाइजर सिक्योरिटी हो गया। अब आपको पर्टिकुलर यहाँ पर क्या कहा गया, all the selected candidate will be appointed fix term employment. जो आपका एम्प्लॉयमेंट एग्रीमेंट होगा पाँच साल का आपका पीरियड होगा, पाँच साल के एग्रीमेंट पर आपको अपॉइंट किया जाएगा, उसके बाद में फिर आपका टर्न आगे बढ़ाया जाएगा, राइट। आपको अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई करने के लिए मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आपको इस वेबसाइट पर जाना होगा। आप में से कुछ स्टूडेंट अभी भी नहीं समझे होंगे तो प्लीज मैं आपको कहूंगा कि आप W W dot A I R air India dot in की वेबसाइट पर जाइए, वहां पर आपको कैरियर पर क्लिक करना होगा। किस पर क्लिक करना होगा, कैरियर पर। कैरियर पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको वहां पर ये नोटिफिकेशन मिलेगा और वन साइड में होगा अप्लाई ऑनलाइन, तो अप्लाई ऑनलाइन पर आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं और इसके बाद में आगे आपको जानकारी वहां पर इसकी प्रॉपर और मिल जाएगी, ठीक है। मैंने एज की बात बता दी, उसके बाद में मैंने आपको कैसे करना है, और अब बात करते हैं कि यहाँ की फीस कितनी रहेगी, ठीक है। और इसमें देख लेते हैं कि आपकी फीस क्या-क्या मांगी गई है इन्होंने।
इसमें कि आपको प्रॉपर जानकारी ये कहा गया कि आपको इसकी वेबसाइट पर मिलेगी, एयर इंडिया की वेबसाइट पर, ठीक है। Demand draft for the amount of पंद्रह सौ रुपये होगा, पंद्रह सौ रुपये का आपको डिमांड ड्राफ्ट देना होगा और S C S T candidates को कुछ भी पे नहीं करना होगा, ये आपको ध्यान रखना होगा। और यहाँ पर ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट को भी रिजर्वेशन मिलेगा, चाहे वो S C S T O B C किसी से भी हैं, right. T A D A reimbursement for S C S T को मिलेगा। टी ए डी ए का मतलब आप समझते हैं, ट्रैवलिंग जो आपको अनाउंस होता है वो आपको यहाँ पर दिया जाएगा। आप देख सकते हैं इसकी जानकारी प्रॉपर आपको मिल जाएगी। तो गाइज बहुत ही अच्छा मौका है, अपॉर्चुनिटीज हैं। आप इस प्रकार से ऑफलाइन फॉर्म भी देख सकते हैं और वहां पर आपको प्रॉपर तरीके से जानकारी मिल जाएगी और ये इसका ऑफलाइन फॉर्म भी भेज सकते हैं आप, राइट। तो थैंक यू सो मच, आप सबने टाइम दिया। मैक्सिमम टाइम तक आगे जरूर शेयर करिएगा अपने दोस्तों तक। हो सकता है कि आपके शेयर करने से किसी न किसी को जरूर यहाँ पर रोजगार मिल सकता है। मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट सेशन में, तब तक ख्याल रखिएगा। Take care, bye bye.